BCCI ने जब से भारतीय क्रिकेट टीम के कोच के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं, तब से लगातार कई नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें दिल्ली कैपिटल्स के coach Ricky Ponting, Chennai Super King के coach Stephen Fleming, Lucknow Super Giants के coach Justin Langer, Kolkata Knight Rider के mentor Gautam Gambhir का नाम सबसे आगे चल रहा है। दरअसल मौजूदा भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच Rahul Dravid का कार्यकाल 2024 के विश्व कप के बाद समाप्त हो जाएगा। नमस्कार स्वीकार करें, अपन है शिवेंद्र, आप सबका Shabd Sanchi में बहुत स्वागत करते हैं। आइए जानते हैं कौन टीम इंडिया का अगला कोच बनने की रेस में है। इस लिस्ट में पहला नाम Ricky Ponting का है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कप्तान Ricky Ponting का नाम भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के लिए रेस में है। फिलहाल वह आईपीएल में दिल्ली कैपिटल्स के हेड कोच बने हुए हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक वह टीम इंडिया के अगले कोच बन सकते हैं। अपनी कप्तानी में ऑस्ट्रेलिया को कई आईसीसी खिताब जिताने वाले पॉन्टिंग टीम इंडिया को आईसीसी खिताब दिलाने में मदद कर सकते हैं। Gautam Gambhir, केकेआर के mentor Gautam Gambhir बतौर मुख्य कोच डिमांड सबसे अधिक है। दरअसल उनके मेंटरशिप में कोलकाता ने जारी आईपीएल में जबरदस्त प्रदर्शन किया है, जिसको देखते हुए उन्हें टीम इंडिया का हेड कोच बनाने की मांग फैंस के बीच सबसे अधिक उठ रही है। बतौर क्रिकेटर Gautam Gambhir बेहद आक्रामक रहे हैं, साथ ही वह बतौर लीडर भी सफल रहे हैं। उनकी कप्तानी में केकेआर ने दो खिताब जीते हैं, जबकि इस सीजन में प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। यही नहीं, जब वह एलएसजी के mentor थे तब लखनऊ की टीम भी प्लेऑफ में लगातार दो, दोनों सालों तक पहुंची थी। तीसरा नाम Stephen Fleming का है। न्यूजीलैंड के पूर्व कप्तान Stephen Fleming का रिकॉर्ड कमाल का है और इसलिए BCCI उन्हें टीम इंडिया का मुख्य कोच बना सकती है। चेन्नई को पांच आईपीएल खिताब दिला चुके फ्लेमिंग दुनिया भर में लीग क्रिकेट की टीमों को अपनी सेवाएं दे चुके हैं। चेन्नई स्थित फ्रेंचाइजी के अलावा पूर्व कीवी कप्तान एस ए ट्वेंटी में जॉबर्ग सुपर किंग्स और मेजर लीग क्रिकेट में टेक्सास सुपर किंग के मुख्य कोच भी हैं। ये दोनों CSK की सहयोगी फ्रेंचाइजी हैं। फ्लेमिंग ने चार साल तक बिग बैश में मेलबर्न स्टार्स को कोचिंग दी है और वह द हंड्रेड और साउदर्न ब्रेव के साथ भी जुड़े हुए हैं। इस लिस्ट में आखिरी नाम Justin Langer का है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व दिग्गज बल्लेबाज व कोच रहे Justin Langer का नाम भी टीम इंडिया के हेड कोच बनने के पद के लिए रेस में है। ऑस्ट्रेलिया ने उनकी कोचिंग कार्यकाल में साल 2021 में T20 World Cup का खिताब जीता था। साथ ही साल 2019 और 21 में एशेज पर भी कब्जा किया है। इसके अलावा साल 2020 में उनके कार्यकाल में कंगारू टीम टी ट्वेंटी और टेस्ट में आईसीसी रैंकिंग में नंबर एक टीम भी बनी थी। आपके लिए ये खबर लिखी थी हमारे साथी मनोज तिवारी ने। आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें, साथ ही अपनी पसंद भी हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। Thank you.